आठ साल का प्रांचू इन दिनों अपने असली नाम से ज्यादा भगवान ग्रनेश जी के रूप की वजह से ज्यादा मशूर है पिता कमलेश मिस्त्री है और मा राजिंदरी हाउज वाइप इनकी पांच संतानों में एक प्रांचू ऐसा है जिसके सिर्की हड़ी नहीं है उसकी टांगे कमजोरी के कारण शरीर का भार उठाने में असमर्थ है वह ठीक से चल नहीं पाता लोगों का मानना है कि प्रांचू की कही बात सच हो जाती है प्रांचू के लिए बकाइदा दरबार लगाया जाता है उसे वहां गनेश जी का रूप देखर बैठा देते हैं जहां लोग प्रांचू के आगे माथा टेक चड़ावा चड़ाते हैं अनोखे बच्चे को देखने आ रही पबलिक पिता कमलेश्ट से बादचीत में कहा की वे इसे भगवान का ही रूप मानते हैं वह कहते हैं कि मैं भी इसे अन्ने गावालों की तरह पूझता हूँ इसका पूरा शरीर भगवान गनेश की तरह है गाउवाले आते हैं और प्रांचु से आशिरवाद लेते हैं फिर उन्होंने प्रांचु को प्रणाम कर जो भी मायता की होती है वेह पूरी हो जाती है वह रोज स्कूल भी जाता है लोग उसे देकर फूल देकर उसका स्वागत करते हैं पिता कहते हैं स्कूल से लोटते वक्त वेह रास्ते में ही एक जगह बैठ जाता है जहां आकर लोग उसके आगे माता टेकते हैं.